हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर और इस वीडियो में मैं explain करने वाला हूँ chainsaw man का एपिसोड थ्री का सेकंड पार्ट। तो हमें दिखाया जाता है डेंजी और पावर परमिशन लेने जाते हैं कि वो बाहर जा सकते हैं, लेकिन वो ऑफिसर कहता है कि तुम्हें पाँच बजे से पहले वापस आ जाना होगा। तो डेंजी कहता है कि तुम वहाँ अकेले नहीं जा सकती। तो पावर कहती है कि हाँ, मैं भी अकेले नहीं जाना चाहती। तो वो दोनों साथ में जाते हैं। पावर कहती है कि मुझे पता है कि वो डेविल मेरी बिल्ली को कहाँ लेकर गया है और प्रॉब्लम ये है कि सिर्फ तुम ही उसे फाइट कर सकते हो, क्योंकि अगर उस डेविल ने मुझे देखा तो मेरी बिल्ली को वो मुझ पे ही इस्तेमाल करेगा बचने के लिए, और अगर ऐसा होता है तो हम फंस सकते हैं। डेंजी बताता है कि मेरा पेट डेविल का नाम पोचीता था, मैं अब उसे और नहीं रख सकता क्योंकि अब वो मेरे अंदर है। तो पावर कहती है कि सच में इंसान बेवकूफ होते हैं। पावर कहती है इसका यही मतलब है कि पोचीता मर गया है, क्या सही? और अगर ऐसा है तो वो जिंदा नहीं है, और तुम कह रहे हो कि वो तुम्हारे अंदर जिंदा है, ये क्या बात हुई? डेंजी सोचता है कि मैं इसके साथ ज्यादा देर तक नहीं रह सकता, लेकिन फिर डेंजी उसे छूने के बारे में सोचता है। फिर एक मीटिंग में कुछ ऑफिशियल्स कहते हैं कि उस अमेरिकन बात के बाद सोवियत और भी ज्यादा बढ़ रहे हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि वो डेविल्स यूज कर रहे हैं अपने मिलिट्री में। ये अच्छा होगा कि जापान का दुश्मन सिर्फ डेविल्स हों। फिर उनमें से एक कहता है कि माकिमा, वो कुत्तों का स्क्वाड का क्या हुआ जिसे हमने तुमने कहा था बनाने को? वो माकिमा से पूछते हैं। तो माकिमा कहती है कि उनमें से एक है जिसे मुझे कुछ उम्मीद है और वो काफी मजेदार भी है। तो वो पूछते हैं मजेदार? तो माकिमा कहती है कि छोटा सा कुत्ता जिसे मैंने हाल ही में उठाया है, वो डेंजी के बारे में बात कर रही होती है। तो वो कहते हैं कि तुम्हारा काम ये है कि तुम उन कुत्तों को ट्रेन करो और उन्हें अच्छे से काम के लिए इस्तेमाल करो, उनसे ज्यादा घुलने मत लगो। फिर माकिमा और हायाकावा कार से जाते रहते हैं। तो हायाकावा पूछता है कि डेंजी अच्छा नहीं है, वो मजेदार कैसे है, तुम उससे इतनी उम्मीद क्यों रख रही हो? तो माकिमा कहती है कि सारे डेविल्स एक नाम के साथ जन्म लेते हैं और अगर वो नाम डरावना हो तो डेविल की पावर खुद से बढ़ जाती है। ये कॉफी ज्यादा डरावना नहीं है, तो अगर यहाँ कोई कॉफी डेविल होगा तो वो ऑब्वियसली कमजोर होगा, लेकिन अगर यहाँ एक कार डेविल आ जाता है तो तुम उससे भागोगे और वो काफी ज्यादा ताकतवर भी होगा और तुम उससे बचोगे। और डेंजी एक चैन सॉ डेमन बन सकता है और ये मजेदार है। तो हायाकावा कहता है कि वो हो सकता है मजेदार हो, लेकिन वो कोई भी कार्य का नहीं है। लोग वो ब्यूरो में के पास या तो टारगेट होता है या फिर कोई दोषी होता है, और इस सब के ऊपर वो सोचता है कि तुम डेविल के साथ रह सकते हो, वो सिर्फ एक बच्चा है, एक छोटा सा बच्चा। तभी पावर और डेंजी एक खुले मैदान में जाते हैं और हरे हरे घासों पर खड़े होते हैं और पावर कहती है कि देखो वही घर है जहाँ पर मेरी बिल्ली और डेविल रहता है। तो डेंजी कहता है कि अच्छा तो चलो चलते हैं। डेंजी कहता है कि मैं चैनसॉ नहीं बनना चाहता क्योंकि उसके बाद बहुत ही अजीब लगने लगता है। पावर कहती है कि चैनसॉ, तो डेंजी कहता है कि मैं एक चैनसॉ में बन सकता हूँ। पावर कहती है कि ह्यूमंस के जोक भी मज़ेदार नहीं होते। डेंजी कहता है कि क्या ये बेकार नहीं होगा अगर वो तुम्हें देख और तुम्हारी बिल्ली को तुम पर ही यूज करे, तुम्हें इतने पास नहीं जाना चाहिए, क्या मैं सही हूँ? तो पावर कहती है कि क्या ये सब एक प्लान था? तो डेंजी कहता है प्लान? तो पावर कहती है कि मैंने शायद कुछ और ही बोल दिया। तभी पावर अपने ब्लड से एक हथौड़ा बनाती है और डेंजी को सिर पर मार देती है, जिससे कि डेंजी वहीं गिर जाता है और वो उसे टान कर उस घर के अंदर ले जाती है और कहती है कि ये एक बेवकूफ़ है लेकिन ये बहुत अच्छा है। तो डेविल कहता है कि मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था ब्लड डेविल, मैं सोच रहा था कि शायद तुम भाग गई होगी यहाँ से। तो कहती है कि चुप रहो, मैं आखिरकार बाहर जा पाई। वो एक चमगादड़ रहता है। और कहती है कि तुमने मुझे कहा था कि एक ह्यूमन को लेकर आओ और मैं आ गई। वो डेविल कहता है कि बहुत समय हुआ मुझे खाना खाए हुए और ये तो एक जवान है, शायद मुझे खून पीने का भी मौका मिलेगा, वो भी बहुत अच्छा वाला। तभी डेंजी होश में आ जाता है। वो डेविल कहता है कि देखो मेरे हाथ पर चोट लगी है और इसे तुम ह्यूमंस नहीं किया है, जिससे कि मुझे यहाँ पर छुपना पड़ रहा है। तो डेंजी कहता है कि क्या इससे मुझे कोई फर्क भी पड़ता है? तो डेविल कहता है कि खाने को इतना ज़्यादा गुस्सा नहीं होना चाहिए, ये चोट ह्यूमंस ने दिया है और मैं इसे ठीक करूंगा तुम ह्यूमंस का ब्लड से। तभी वो उसे खाने जाता है और डेंजी का थोड़ा सा खून उसके मुंह में गिर जाता है, जिसे वो कहता है कि बहुत खराब है, मेरा मुंह का टेस्ट खराब हो चुका है, लेकिन मुझे इसी से ठीक होना है। मेरे मुंह में एक बहुत खराब टेस्ट आया, मुझे अपना माउथ साफ करना होगा। तभी डेंजी को याद आता है कि हायाकावा ने कहा था कि तुम्हें डेविल के साथ दोस्ती नहीं करनी चाहिए और पावर डेंजी से कहती है कि ह्यूमन सच में बेवकूफ़ होते हैं, वो मेरी बातों पर मान गए और डेंजी पूरी होश में आ जाता है। और यहाँ होता है एपिसोड थ्री का सेकंड पार्ट ख़त्म। तो थैंक यू, अगली वीडियो में मैं फिर से मिलूंगा।